नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है आपके अपने YouTube channel Jeet Education पर। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे m.ed के बारे में। जी हाँ दोस्तों, यदि आपकी बीएड की हुई है तो आप m.ed करके विभिन्न प्रकार के फ़ायदे उठा सकते हैं। m.ed दो साल का कोर्स होता है और बीएड करने के बाद यदि आप इसे करते हैं तो आप दोस्तों रोज़गार के कई अवसरों में शामिल हो सकते हो। और इस वीडियो में हम बात करेंगे m.ed के पाँच फ़ायदों के बारे में। यदि आपकी m.ed हो जाएगी तो आपको पाँच प्रकार से फ़ायदे मिल सकते हैं और आप बीएड के बाद बेरोज़गारों की भीड़ से अलग हो सकते हो। तो बात करते हैं उन पाँच फ़ायदों की जिससे कि आप फ़ायदा उठा सकते हैं m.ed करने के बाद। दोस्तों, पहला फ़ायदा ये है कि m.ed के साथ यदि आपके नेट है तो बीएड कॉलेज के टीचर आप बन सकते हो। तो m.ed के साथ यदि आपके नेट है, यदि दो साल का m.ed का कोर्स करते हो और साथ ही साथ आपकी नेट भी क्लियर होती है तो बीएड कॉलेज होती है उसके टीचर आप बन सकते हो। उसके दोस्तों यहाँ पर टीचर बनने के आपको अवसर मिल जाएंगे और साथ ही साथ बीएड में आपके पचास प्रतिशत अंक उसमें होने ज़रूरी है और उसके बाद में आपकी m.ed होगी और m.ed के साथ नेट होगी तो आप बीएड कॉलेज के टीचर आप बन सकते हो, जो कि दोस्तों इसमें बहुत ही कम फॉर्म अप्लाई होते हैं, तो उसमें भी आप दोस्तों टीचर बन सकते हो। तो फ़ायदा नंबर एक हो गया। फ़ायदा नंबर दो की बात करते हैं। तो फ़ायदा नंबर दो दोस्तों ये है कि आप बीएसटीसी कॉलेज के टीचर बन सकते हो। कई राज्यों में बीएसटीसी को डीएलईडी भी कहा जाता है, तो उस डीएलईडी यानी बीएसटीसी को कॉलेज है उसके आप टीचर बन सकते हो। और उसके लिए दोस्तों सिर्फ m.ed ही ज़रूरी है, नेट की आवश्यकता उसमें नहीं है, क्योंकि बारहवीं पास से दोस्तों बाद में जो बीएसटीसी होती है उसके लिए नेट की आवश्यकता नहीं होगी। बीएड कॉलेज के टीचर के लिए ही नेट की आवश्यकता होती है, बीएसटीसी कॉलेज के टीचर के लिए नेट की आवश्यकता नहीं होती है, सिर्फ आप m.ed होनी ज़रूरी है। तो फ़ायदा नंबर तीन की बात करते हैं। तो फ़ायदा नंबर तीन दोस्तों ये है कि आप टीजीटी और पीजीटी में आपको वेटेज मिलेगा। तो दोस्तों टीजीटी और पीजीटी जो केंद्रीय लेवल की भर्ती आती है केवीएस में और अदर दोस्तों जो भी संस्थाएं होती है उनमें वेटेज सिस्टम होता है जिसमें बीएड का वेटेज मिलता है। और यदि आपकी m.ed की हुई है तो एक से दो नंबर का फ़ायदा उसमें मिल सकता है और उसमें अधिक वेटेज आपको मिलने पर दोस्तों आपके लिए कई प्रकार के बेनिफिट हो सकते हैं और उसमें टीचर बनना आपके लिए आसान हो सकता है। तो टीजीटी और पीजीटी में आपको वेटेज अधिक मिलेगा यदि आपकी m.ed की हुई है तो। तो फ़ायदा नंबर चार की बात करें तो फ़ायदा नंबर चार ये है कि आप यदि m.ed किए हुए हैं तो कॉलेज में प्रोफेसर बन सकते हो। कॉलेज में दोस्तों यदि नेट की हुई है तो आप सो, सोच सकते हैं कि असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए जो भर्ती आती है उसमें आप नेट किए हुए हैं तो आप असिस्टेंट प्रोफेसर बन सकते हो। लेकिन यदि आपकी नेट के साथ m.ed है तो कॉलेज में प्रोफेसर की भर्ती आती है तो वो प्रोफेसर आप दोस्तों बन सकते हो। आगे हम बात करें फ़ायदा नंबर पाँच की, तो फ़ायदा नंबर पाँच ये है कि कई कॉलेज होते हैं जो प्राइवेट कॉलेज भी होती है और कई प्रकार की गवर्नमेंट कॉलेज भी होती है जिसमें प्रिंसिपल के लिए सीधी वैकेंसी आती है। उसमें यदि आपकी m.ed की हुई है तो कॉलेज में प्रिंसिपल बनने के लिए आप सीधे अप्लाई कर सकते हो और m.ed करने के बाद आपको उस प्रिंसिपल की सीधी वैकेंसी में भाग लेने का अवसर मिल जाता है। तो ये थे दोस्तों m.ed करने के पाँच फ़ायदे। कैसा लगा ये वीडियो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और साथ ही साथ इससे संबंधित जो भी आपके कोई सवाल है वो हमें कमेंट बॉक्स में आप बता सकते हैं। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।